मद्यप्रदेश के ग्वालियर जीले के कमला राजा महिला एवं बाल शिशु रोग विभाग में अनोकी बच्ची का जन्म हुआ है जिसके चार पेर है प्रसुता महिला का नाम आर्टी कुश्वा है जो सिकंदर कंपु की रहने वाली है इस अजीबो गरी बच्ची के जन्म के बाद बाल एवं शिशु रोग विभाग के विशेशग्य चिकिस्षकों के अलावा अन्य डॉक्टरों की टीम ने जया रोग ये अस्पताल समों के अधिकशक के साथ बच्ची का परिक्षिन किया और विशेशग्य डॉक्टरों ने पाया है कि बच्ची के जन्म के दोरान उसमें शारीरिक विक्रती है और कुछ भ्रण अतिरिक्त बन गया है जिसे Medical Science की भाशा में इशो पैगस कहा जाता है जिसमें कि शरीर के नीचे के भाग का अतिरिक्त विकास हो जाता है और इसे रेयर यानि कुछ हजारों केसों में इस तरह के लक्षण होने की बात सामने आई है शिवपूरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट हाँ यह मुझे पता लगा तो मैंने देखा है इसको अच्छली यह जन्म जात विक्रती होती है इसको कज्यानेटल एनमली बोलते हैं इसमें क्या होता है कि जब भ्रून विक्सेत हो रहाता है माते पेट में उस समय एक से दो कोशिकाओं में बढ़ता है तो कई बार दो प्रून जाते हैं लेकिन इस केस में क्या हुआ है कि एक नीचे के हिस्से का पॉर्सन है वो सरफ उसमें से सरफ पैर डेफलप हुआ है कमर के नीचे उपर का हिस्सा नहीं डेफलप हुआ है तो इसको इसको इस को बोलते हैं medical science की भासा में इसको हमारे चेक्षच्छों ने पेडियारिक सर्जण पीडियाडियोटिश्यं सभी नहीं और इसको सरजरी के द्वारा इसके जो दो पैर हैं वह जो एक्स्ट्रा हैं उनको निकालके और बच्ची को बाद मैं पूरा स्वस्त जीवन के लिए हम लोग पूरी अमीद करते हैं और इसको कर दें। कितने case में ऐसा होता है ? तक यह ऐसा तो नहीं कह सकते हैं, पर यह particular जो case बहुत rare होते हैं या तो ऊपर का धर्ड जुड़ा होता है , या पूरे उपर से नीचे तक का धर्ड जुड़ा होता है आपने देखा हुआ किसी के सर जोड़े होते हैं पूरे बच्चे डवलप होते हैं लेकिन इसमें क्या हुआ है कि ऊपर का बच्चा तो गईव है लेकिन सर्फ पैर पैर डवलप हो है नीचे के तो यह अलग लग तरह की जो ट्विंस हैं जनको स्यामी ट्विंस बोलते हैं वो एक एक ही अंडे से भिक्सेत होते हैं इसमें भी वही हुआ है लेकिन ऊपर का गईव है और नीचे का हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल अजड़िल 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें